क्या आप लोगों को भी पढ़ते टाइम नींद आती है क्या? इंडिया में मेजॉरिटी ऑफ the students की ये प्रॉब्लम होती है, जैसे ही वो किताब खोलते हैं तो उनको नींद आनी शुरू हो जाती है। तो पेरेंट्स की भी, हमारे जो पेरेंट्स होते हैं उनकी भी ये बहुत मतलब ज़्यादा शिकायत होती है। तो वो कई बार कहते हुए आप लोगों ने सुना होगा कि अगर मैं इसको खेलने के लिए बोल दूं ना तो ये पूरे दिन भर खेलता रहेगा या खेलती रहेगी, लेकिन जैसे ही हम इसको बोलते हैं कि बेटा पढ़ ले, तो जैसे ही किताब खोलता है ना कोई बच्चा तो उसको नींद आने लग जाती है। तो अगर आप लोगों की भी ये प्रॉब्लम है तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं ऐसी टिप्स कि कैसे आप लोग स्टडी के टाइम पे अपनी स्लीप को अवॉइड कर सकते हो, कैसे आप अपनी वो जो स्लीप वाली डिस्ट्रैक्शन हो सकती है उसे बच सकते हो। तो हेलो, हाय, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, की हाल चाल, कैसे हैं आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका vedantu's class 9 चैनल पे। एंड आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए लेकर आया हूं कुछ ऐसी टिप्स जिससे आप अवॉइड कर सकते हो अपनी स्लीपिंग को वाइल Studying, है ना, पढ़ते टाइम। ऐसे नहीं कि रात को मतलब सोते टाइम भी मतलब वो चीजें अवॉइड ही होने लग जाए स्लीपिंग, ठीक है। तो यार देखो, नींद हमारी लाइफ में बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना, लेकिन पढ़ते टाइम नींद अगर आ जाए तो फिर वो जरूरी नहीं होती और वो मतलब हमारा काम बिगाड़ सकती है, क्योंकि पढ़ते टाइम अगर सो जाओगे तो फिर पढ़ाई कब करोगे, है ना। तो चलो तो चलो करते हैं फिर वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के साथ। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, मेक श्योर यार आप लोग वीडियो को लाइक जरूर करें। जो भी बच्चा नया है इस चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि ये कुछ ऐसी स्ट्रैटेजीज है, ये कुछ ऐसी टिप्स हैं जो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये इंपॉर्टेंट चीजें आपको सही टाइम पे अगर पता चल जाए तो फिर आप लोगों की लाइफ सेट हो जाएगी। तो सही टाइम पे सही जानकारी आपको तभी मिलेगी जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करोगे, नोटिफिकेशन बेल को दबाओगे, है ना, तो आप लोगों के पास सही टाइम पे सही जानकारी पहुंच जाएगी, है ना। तो यार करते हैं वीडियो को स्टार्ट, लेकिन लाइक वाइक शेयर वेयर कर देना। बाकी आ, देखते हैं कि क्या कुछ चीजें हैं अपने पास। देखो यार, बेसिकली हमें पढ़ते टाइम जो नींद आती है उसका एक मेजर रीजन क्या होता है कि हम उतना फोकस नहीं करते उस टाइम पे, है ना। हम फोकस होके अगर किसी चीज को करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हमें कभी नींद नहीं आएगी। लेकिन अगर हमारा फोकस थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है, अगर हम फोकस्ड नहीं है अपनी पढ़ाई को लेके, तो ऑब्वियस सी बात है हमें हमारे दिमाग में कुछ मतलब चीजें आने लग जाएंगी कि यार कल स्कूल में क्या होगा, कल गेम्स वाले पीरियड में क्या मैथ्स वाले सर फिर दोबारा से आएंगे आज की तरह, या फिर कल हमारा मतलब जो भी चीजें है ना, या फिर नींद आने लग जाती है। तो अगर आप फोकस्ड नहीं हो ना अपनी चीजों को लेके, तो फिर आप लोगों को ऐसे ऊटपटांग से ख्याल या फिर ये चीजें आने लग जाती है। तो यार आप लोगों को क्या करने की जरूरत है, आप लोगों को अपनी हैबिट थोड़ी बहुत चेंज करने की जरूरत है, और आप पढ़ते टाइम आप लोगों को अपनी हैबिट चेंज करने की जरूरत है, और आप लोगों को उसके अलावा staying hydrated, eating a regular balanced meals and getting some exercise and having quality sleep when you need.
ये कुछ चीजें आपको करनी चाहिए, मतलब एक बैलेंस्ड डाइट। देखो मतलब हम कहते हैं ना कि यार एक्सरसाइज करने से क्या होता है, बट बेटा मेंटली आप बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाते हो, आपका कंसंट्रेशन पावर बहुत ज्यादा हो जाता है अगर आप एक बैलेंस्ड डाइट लेते हो। ये नहीं कि फास्ट फूड, क्यों क्यों बोला जाता है कि फास्ट फूड को अवॉइड किया करो, ऑल्दो मैं भी बहुत <laughs> फूडी हूँ, मैं भी बहुत फास्ट फूड खाता हूँ, लेकिन आ, ये सब चीजें ना बेटा हमारी कंसंट्रेशन पावर, हमारे मेंटल लेवल को उतना आ, अच्छे तरीके से नहीं प्रिपेयर कर पाता है जब हम ये फास्ट फूड खाते हैं, प्रॉपर बैलेंस्ड डाइट नहीं लेते या प्रॉपर स्लीप नहीं रहते हैं। कई सारे बच्चे रात रात भर वेब सीरीज देख रहे होते हैं और प्रॉपर स्लीप नहीं ले पाते, दो दो तीन तीन घंटे की स्लीप लेते हैं, फिर अगले दिन स्कूल जाना होता है या फिर जो भी चीजें होती है, रात भर चैटिंग कर रहे हैं किसी के साथ, एक प्रॉपर स्लीप नहीं हो रही है। तो ये सारी की सारी चीजें आपको इन पे कंट्रोल करना है और इनको अवॉइड करना है। कैसे करेंगे वो भी सारी चीजें डिस्कस करेंगे, है ना। तो ये सारी की सारी चीजें। बाकी यार पढ़ते टाइम आप लोगों को कुछ हैबिट्स अपनी चेंज करनी है। तो पहली टिप क्या है आप लोगों के, के लिए, avoid the studying in bedroom. अगर आप लोग अपने बेडरूम में, यानी कि जहां पे आप सोते हो, जिस बेड पे आप सोते हो मस्त आराम से, है ना, अगर आप वहां पे बैठ के पढ़ते हो तो ऑब्वियस सी बात है बेटा, जैसे ही आप उस बिस्तर में जाओगे ना आपको याद आएगा सोना है। तो आप सबसे पहले अवॉइड करो बेडरूम में पढ़ना। देखो जब भी आप पढ़ने बैठो ना तो उसका एक अलग स्पेस होना चाहिए वहां पे, जैसे लाइटिंग्स वगैरह, अभी मैं थोड़ा और बातें करूंगा लाइटिंग्स के बारे में भी, लेकिन आपका एक अलग जोन होना चाहिए, आपका एक अलग स्पेस होना चाहिए आपका स्टडी के लिए। स्टडी टेबल होता है जैसे, है ना, तो अवॉइड करना ऐस, ऐसी जगह पे पढ़ना जहां पे आप मतलब सोते हो, जो आपका बेडरूम है वहां पे पढ़ाई को अवॉइड करो, क्योंकि अगर आप वहां पे पढ़ोगे ना तो फिर ऑब्वियस सी बात है बेडरूम में तो नींद ही आएगी भैया, है ना। तो अवॉइड करना आप लोग ऐसी जगह पे जहां पे आप लोगों का आ, मतलब सोने होने का सीन होता है। फिर उसके बाद यूज एक्टिव लर्निंग टेक्निक्स। देखो अपनी लर्निंग टेक्निक्स को आपको एक्टिवली चीजों को लर्न करना चाहिए। जैसे कई सारे बच्चे होते हैं ऐसे, मतलब जब कोई थ्योरेटिकल सब्जेक्ट होता है तो उसको मतलब मन के अंदर पढ़ने लग जाते हैं, और एक बच्चा होता है वो लाउड पढ़ता है, जैसे मैं पढ़ूंगा इसको, studying for a long hours can make you feel, है ना, और एक बच्चा होता है मन के अंदर पढ़ रहा है, है ना। तो जो बच्चा लाउड पढ़ता है ना, वो आप आप कभी नोटिस करना, आप मन के अंदर पढ़ के देखना और लाउड पढ़ना, तो जब आप लाउड पढ़ते हो ना तो आपको नींद आने के चांसेस कम होते हैं, क्योंकि आप बोल रहे हो, आपकी बॉडी रिस्पॉन्ड कर रही है। लेकिन जब आप मन के अंदर पढ़ते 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 हो ना तो आप कहीं और ही पहुंच जाते हो। लेकिन अगर आप लाउड पढ़ोगे तो आपका कंसंट्रेशन इन्हीं वर्ड्स पे होगा। मन के अंदर पढ़ोगे तो दिमाग में आएगा Studying, अच्छा फिर कल क्या होगा, और वो Studying के आगे आप पढ़ ही नहीं पाओगे, है ना। तो कोशिश करना कि आप इस टेक्निक को फॉलो करो, लाउड पढ़ो। एक और टेक्निक जो मैं यूज किया करता था अपने बचपन में, कि जितने भी मेरे थ्योरेटिकल सब्जेक्ट होते थे ना, जो भी मेरे थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स होते थे, जैसे साइंस हो गया, है ना, या फिर सोशल हो गया, तो मैं इनको किस तरीके से किया करता था ना, जैसे मेरे को कॉन्सेप्ट आता है लेट से, है ना, मैंने पढ़ लिया पूरा का पूरा चैप्टर, सोशल का पढ़ लिया, साइंस का पढ़ लिया, कुछ भी पढ़ लिया। अब उनके मैं क्या करता था, मैं पूरे के पूरे चैप्टर को ना लिखता था, पूरे के पूरे चैप्टर में जितने भी कॉन्सेप्ट थे उनको लिखता था। तो इससे क्या होता है ना, इससे दो आप लोगों का एडवांटेज मिलेगा आप लोगों को, दो चीजें। एक, लिखने से क्या होगा ना आप लोगों की, एक तो जो मतलब आप लोगों को जब आप लिखते हो और आप याद करते हो तो आपको लिखते टाइम ना नींद आने के चांसेस कम रहते हैं, है ना। रात का जो टाइम होता था मैं क्या करता था, लिखने वाली चीजें ज्यादा करता था, जैसे मैथ्स हो गया, है ना, मैथ्स में मैं क्योंकि सॉल्व करना पड़ता है, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट जो होते हैं, जो पढ़ने वाली चीजें होती है, उनको मैं पहले कर लेता था। जैसे इवनिंग का टाइम होता था छः सात बजे, है ना, उस टाइम पे मैं थ्योरीज वगैरह पढ़ते था, और रात का टाइम मैं यूटिलाइज करता था अपने लिखने वाले सब्जेक्ट्स के लिए। जैसे मैंने जो पढ़ा है उसको लिखना है, पूरा का पूरा लिख दिया मैंने कि क्या क्या कॉन्सेप्ट है, किस तरीके से अपनी लैंग्वेज में मैंने लिख डाला, या फिर मैथ्स कर लिया करता था। तो इससे क्या होता है ना, क्योंकि रात के टाइम पे जैसे आप खाना वाना खाओगे, डिनर विनर करोगे ना, उसके बाद आप लोगों को तो बस फिर यही होगा कि सोना है हमें। तो जब आप अपनी इन हैबिट्स को चेंज करोगे ना, कई बच्चों की आदत होती है कि रात को वो याद करने लग जाते हैं, फिर ऑब्वियस है बेटा वो नींद आएगी आएगी, लंच के बाद, डिनर के बाद, लंच के बाद आप लोगों को नींद आना लाजमी है। लेकिन आप एक ऐसा टाइम चूज करो लर्निंग के लिए जो आपका मतलब जिस टाइम पे आप अपना आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश है, है ना। तो ये चीजें जरूर इंप्लीमेंट करना। उसके बाद taking care of your eyes. देखो आजकल ऑनलाइन लर्निंग है, है ना, और सब चीज़ें हमारे पास हमारे स्मार्टफोन में या हम हम अपने लैपटॉप से चीज़ों को सीख रहे हैं, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि हम अपनी आंखों की देखभाल ज़रूर करें, ठीक है ना। आंखों की देखभाल नहीं करोगे तो फिर आंखें बहुत ज़्यादा दिक्कत देंगी। तो इसके लिए एक बेटा ट्वेंटी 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 मिनट का ट्वेंटी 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 रूल होता है। इसमें आपको क्या करना है, एवरी ट्वेंटी मिनट्स जब भी आप पढ़ते हो, हर बीस मिनट में बीस मीटर के बीस फीट के डिस्टेंस पे बीस सेकंड तक किसी चीज को देखो। हर बीस मिनट में बीस सेकंड के लिए बीस फीट दूर किसी चीज को, किसी ऑब्जेक्ट को ऑब्जर्व करो, देखो, है ना। तो उससे क्या होगा ना कि आपकी आईज, ये ट्वेंटी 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 रूल होता है, इसमें क्या होता है ना, इसमें आपकी आईज जो होती हैं वो आपका, आप अपनी आईज को प्रोटेक्ट कर सकते हो while doing the studying online, मतलब स्क्रीनिंग के टाइम को सेव करने के लिए, है ना। स्क्रीनिंग के टाइम से जो आपकी आईज पे इफेक्ट होते हैं तो उनसे आप बचने के लिए ये ट्रिक का यूज करते हो। उसके अलावा बेटा आप अपनी आंखों को ठंडे पानी से धोया करो, है ना। जब भी आपको नींद आने लग जाए ठंडे पानी से थोड़ा धोने लग जाओ और थोड़ा मतलब मुंह धो लो, है ना। तो ये चीजें हैं। उसके बाद बेटा मूव अराउंड लिटिल।
जब भी आप पढ़ते हो ना, अगर आप बैठे हुए हो, है ना, या लेट के पढ़ रहे हो, आजकल के कुछ कुछ बच्चे क्या होते हैं ना कि इस तरीके से मस्त यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं, अच्छा सर ऐसे पढ़ा रहे हैं, मैथ्स का ये वाला सम ऐसे होगा, लेट के पढ़ रहे हैं, कुछ मतलब लिखने का कुछ सीन नहीं होता उनका, मतलब वो सोचते हैं कि ऐसे हम सीख जाएंगे, या फिर कोई भी सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं वो इस तरीके से पढ़ रहे हैं, बैठ के पढ़ रहे हैं। तो कभी भी जब आप पढ़ते हो ना तो कोशिश ये रखा करो कि आप थोड़ी थोड़ी देर में, आधे आधे घंटे बाद, है ना, कुछ कुछ एक घंटे बाद आप क्या किया करो, वॉक किया करो, अपनी बॉडी को स्ट्रेच किया करो, है ना। और ये नहीं कि मतलब एक घंटे के लिए फिर वही करने लग गए, वॉक पे ही चले गए, थोड़ा बहुत, है ना, डांस कर लिया, कुछ भी कर लिया, है ना, तो थोड़ा बॉडी को थोड़ा मतलब, क्योंकि ये वैरायटीज जो होती है ना, ये जो चेंजेस होते हैं, ये आपकी लाइक जो भी आपकी बॉडी की थकान होगी ना, जो भी आपके मेंटल, जो भी आपके दिमाग की थकान होगी ना, जिसकी वजह से आपको नींद आ रही है, उसको रिलीव करेगी, है ना। वॉक कर लिया आपने, थोड़ा सा थोड़ा सा डांस कर लिया, या फिर थोड़ा सा मतलब बॉडी को स्ट्रेच कर दिया, इस तरीके से आप चीज़ों को कर सकते हो, ठीक है। और इस तरीके से क्या हो जाता है कि आपकी जो नींद आने की समस्या वो काफी हद तक रिजॉल्व हो जाएगी, ठीक। उसके बाद switch topic and stay focused. देखो बहुत बढ़िया पॉइंट है ये, बहुत बढ़िया पॉइंट है। वैरायटी जो होती है ना, देखो हर किसी को वैरायटीज पसंद होती है। अगर मैं डेली के डेली आप लोगों को एक ही सब्जी परोस के दे दूं, क्या आप खा पाओगे? नहीं खाओगे, चाहे कितनी फेवरेट क्यों ना हो आपकी, डेली नहीं खा पाओगे आप, है ना। एक दिन खाओगे, दो दिन खाओगे, उसके बाद बोलोगे, तीन दिन खाओगे, चार दिन खाओगे, उसके बाद बोलोगे मम्मी ये नहीं चाहिए, हमें कुछ और चाहिए। तो वैरायटीज का होना पढ़ाई में भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपको नींद आने की ये एक बहुत बड़ी समस्या होती है कि जब आप एक ही चीज़ को, एक ही सब्जेक्ट को, एक ही टॉपिक को बहुत दिनों से कर रहे हो, बहुत देर से कर रहे हो, है ना, तो वो आपको दिक्कत देगा ही देगा। तो वैरायटीज लाया करो। जैसे आप लोगों ने मान लो अभी साइंस पढ़ लिया आपने, ठीक है, एक घंटा आपने साइंस पढ़ लिया, अब ये नहीं कि उसके बाद भी आप साइंस ही पढ़ने में लगे हो, उसके बाद चेंज कर दो सब्जेक्ट, है ना। तो जैसा मैं बोल रहा था ना कि आप अपने टाइम को इस तरीके से यूटिलाइज करो कि आप देखो कि मुझे कौन से टाइम पे कौन सा सब्जेक्ट करना है, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट्स कब करने हैं, और जो लिखने वाले सब्जेक्ट्स हैं जिसमें कैलकुलेशंस है, फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स हैं जिसमें, तो वो चीजें कब करनी है, केमिस्ट्री में इक्वेशंस हैं, है ना। तो आप अपने टाइम को डिवाइड करो और सिर्फ एक ही सब्जेक्ट पे स्टिक मत रहो, एक ही टॉपिक पे स्टिक मत रहो, है ना, चेंज करो थोड़ा बहुत, वेराइटीज लाओ। उससे क्या होगा ना, आपका लर्निंग भी बहुत ज्यादा इंप्रूव होगा, और दूसरा आपको जो नींद आने लग जाती है ना पढ़ते टाइम, वो कभी नहीं आएगी, ठीक है। फिर तीसरा, अगर मैं टॉपिक की बात, तीसरी टिप, छठी टिप की अगर मैं बात करूं, let there be a light. अब जैसे मैं बोल रहा था, आप कभी नोटिस करना, आप कभी नोटिस करना कि आप ना एक डिम कमरे में बैठे हुए हो जहां पे लाइटिंग उतनी प्रॉपर नहीं है, ठीक है, और वहां पे जब आप पढ़ते हो तो उसमें क्या होता है ना, उसमें बहुत दिक्कत होती है। उसमें दिक्कत ये होती है कि आपका जो कंसंट्रेशन होता है ना, आप आप एक नेगेटिव एनर्जी सा फील करते हो। आप वैसे बिना पढ़ते पढ़, बिना पढ़ते टाइम भी जहां पे डिम लाइट्स होती है वहां पे बैठ के देखना तो आपका मन बहुत उदास सा हो जाता है। लेकिन जहां पे ब्राइट लाइटिंग्स होगी ना, जहां पे लाइटिंग्स बहुत ज्यादा तेज है, जहां पे मतलब बहुत ज्यादा भी नहीं बट एक प्रॉपर लाइटिंग्स है, वहां पे आपको एक पॉजिटिविटी सी फील होती है, पॉजिटिव एनर्जी सा फील होता है, है ना। तो कभी भी अगर आप पढ़ते हो ना तो जो आपके लाइटिंग्स है वो प्रॉपर होनी चाहिए। ये नहीं कि आप डिम लाइट में पढ़ रहे हो। डिम लाइट में अगर आप पढ़ते हो जहां पे लाइटिंग्स वगैरह कम होती है तो उनसे आपका मेंटली मतलब आप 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 बहुत स्ट्रेस सा फील करने लग जाते हो, बहुत मतलब लो सा फील करने लग जाते हो। लेकिन जब लाइटिंग्स ब्राइट होती है, प्रॉपर लाइटिंग्स होती है, तो आपके अंदर एक अलग एनर्जी होती है और जब आप उस एनर्जी के साथ पढ़ते हो तो आपका कंसंट्रेशन भी बहुत अच्छा होता है, आपको नींद नहीं आएगी, आप अच्छे तरीके से चीजों को कर सकते हो, है ना। तो ये चीजें हैं। बाकी यार आई होप ये सभी छह की छह टिप्स आप लोगों के काम आएंगी और आप लोग पढ़ते टाइम सोओगे नहीं अब से, है ना। उसके अलावा यार ये मेरे कुछ सेशन हो चुके हैं इस हफ्ते के, है ना। ये सारे सेशंस आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे only losers say these things के लूजर्स की क्या हैबिट होती है, most most common mistakes, most common math errors that students make, ऐसे कौन कौन से एरर्स है जो बच्चे करते हैं, गलतियां करते हैं, है ना, एनसीईआरटी मैराथन। और ये मेरे अपकमिंग सेशंस है, ये मेरे अपकमिंग सेशन है। सारी वीडियोज आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत शिद्दत से बनाइए, सारी वीडियोज को जरूर देखना। उसके अलावा किसी को अगर मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करना हो कर सकता है। एंड ये वेदांतु का ऑफिशियल टेलीग्राम ग्रुप है बेटा, इसको जरूर ज्वाइन करना क्योंकि session related notes, PDF, update जो भी चीजें होती हैं वो हम टेलीग्राम ग्रुप पे डाल देते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, फटाफट से इसको ज्वाइन कर लेना। एंड मेक श्योर गाइज कि आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना क्योंकि सही टाइम पे सही जानकारी तभी मिलेगी जब ये घंटी बजेगी, है ना, और ये सब्सक्राइब करोगे आप तो तभी आप लोगों को सही टाइम पे सही जानकारी मिलेगी। और अगर सही टाइम पे सही जानकारी, सही गाइडेंस मिल जाती है तो फिर हम बहुत सारी चीज़ें अच्छे तरीके से परफॉर्म कर सकते हैं। So thank you so much for this amazing session guys. अब हम मिलेंगे किसी नए सेशन में नई कहानी के साथ, तब तक के लिए tata bye bye, thank you so much, जय हिंद, जय भारत।